प्रदेश के गाजियाबाद में बदमाशों ने एलिवेटेड रोड पर निगरानी के लिए लगी CCTV केबल काटकर पुलिस को खुली चुनौती दी है। मामले को लेकर डीसीपी विवेक चंद्र यादव ने पीसीआर के 10 पुलिसकर्मियों को लाइन हाजिर कर दिया है और आरोपियों को पकड़ने के लिए कुल पाँच टीमों का गठन किया है, जिसे लेकर इंद्रपुरम ACP स्वतंत्र देव सिंह ने ANB NEWS से खास बातचीत की।
गाजियाबाद में एलिवेटेड रोड पर जो लोग तेज़ी से अपनी वीडियो रील बनाते थे, पुलिस ने उनको शिकंजा कसने के लिए, उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई करने के लिए वहां पे एलिवेटेड रोड पर कैमरे, CCTV कैमरे लगाए थे। लेकिन अभी कल ही रात को जो शरारती तत्व थे उन्होंने कैमरे की जो वायर होती है उसको तोड़ दिया और पुलिस ने कठोर कार्रवाई के लिए कह भी रही है और जो सिपाही वहां पे ड्यूटी थी उनके खिलाफ भी कुछ विभागीय कार्रवाई की गई है। जानने के लिए ACP स्वतंत्र देव सिंह है, इनसे सीधी बात करते हैं। सर, क्या कहना सर, जो जो एलिवेटेड रोड पर तार काटी गई है, पूरा मामला क्या है?
देखिए, विगत 26 मार्च को रात लगभग साढ़े आठ बजे एक संदिग्ध व्यक्ति एलिवेटेड रोड पर घूमता हुआ दिखाई दिया। उसके बाद जब CCTV फुटेज चेक की गई तो उसमें वह तारों से छेड़छाड़ करता हुआ दिखाई दे रहा है। हमारे पास उसकी फुटेज आ चुकी है। इस व्यक्ति के गिरफ्तारी के लिए कुल पाँच टीमों का गठन किया गया है। इसकी जल्द ही गिरफ्तारी करके आगे की कार्रवाई की जाएगी। इसके साथ साथ एलिवेटेड पे लॉ एंड ऑर्डर और ड्यूटी के लिए टोटल चार पीसी मोबाइलों को हम लोगों ने गठन किया था, जिनका काम था लगातार एलिवेटेड पे घूम के लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखना। इन लोगों द्वारा उस व्यक्ति जब वह तारों के साथ छेड़छाड़ कर रहा था उस समय ये पीसी मोबाइलों का वहाँ पे उपस्थित न होना या उसका न पकड़े जाने के कारण इनकी ड्यूटी में लापरवाही प्रदर्शित हुई है, जिसकी वजह से इन चार पीसी मोबाइलों को लाइन हाजिर किया गया है।
सर, आगे से कोई ऐसा तत्व, कोई शरारती तत्व ऐसी कार्रवाई ना करे, उसके लिए आपकी ओर से क्या वहाँ पे सुरक्षा का इंतजाम है? सर?
देखिए, उन जो CCTV कैमरा जो बंद थे तत्काल उनको अगले ही दिन चालू करा लिया गया है। इसके साथ साथ हम लोग एंट्री और एग्जिट पॉइंट पे पिकेट ड्यूटी के लिए भी आगे विचार कर रहे हैं, जिससे कि कोई भी गाड़ियों का एंट्री या एग्जिट हो उन पे भी हमारी और अधिक नज़र हो पाए।
तो ये थे ACP सर, इनका साफ तौर पे कहना है कि आगे से कोई ऐसी घटना ना हो, इसके लिए पुलिस के सख्त निर्देश और वहाँ पर पुलिस की तैनाती की गई है। गाजियाबाद से कैमरा पर्सन ऋतिक संग मैं परवीन अरोड़ा, ANB NEWS के लिए।